नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आज हम बात करने वाले हैं पीली सर्सों का सर्सों तो आपके घर में होगा सर्सों दो तरगा होता है एक होता है बलेक और लाल पन लिया हुआ और दूसरा होता है पीली कलर का तो आज जो हम सर्सों का प्रियोग बताएंगे वो पीले रंगबाले सर्सों से ही आपको करना है देखे धर्म सास्त्रों में माना गया है कि घर में अगर सुगंधित वातावरन आप रखें तो ये सबसे ज़्यादा सुभ और पवित्र माना जाता है निगेटिव एनरजी को दूर करने वाला माना जाता है लेकिन घर में इस दो तक करने के लिए आप धूप दीप तो जलाते होंगे खर कोई अपने ठर्म के अनुसार ये जलाता ही जलाता है अब धर्मसास के अनुसार घर का बातावरन स्वक्ष्य और पवित्र सुगंधित रहना बहुत आवस्यक ह तो ऐसे में आज हम आपको एक छोटा प्रयोग बताएंगे, देखिए अधिकतर आदमी जो लोग हैं, साँम में जब आप दिया बाती करते हैं, या तो कपूर जलाते हैं, या फिर सरसों के तेल के दिया में लौंग जलाते हैं लेकिन आज जो हम आपको प्रयोग वताएंगे वो घर के नकायत्मक उर्जा को दूर करने के लिए आपको पीली सरसों का कैसे प्रयोग करें आज यही साजा करेंगे तो नकायत्मक सक्तियां अगर जीवन पे हावी हो जाए घर के लोगों पर हावी हो जाए तो जीवन नरक बन जाता है धन की कमी परिसान करती है हमेशा ही जीवन में कुछ नो कुछ ऐसी चीजें होती रहती हैं जो आपको तोड़ सी देती है तो ऐसे में पीले सरसूं का सिंपल सा परियोग जो आपके जीवन के हर परिसानी को दूर करेगा देखे पीला सरसूं जो है तांतरी क्रियाओं में भी यूज होता है और मा बगला मुखी की पूजा में भी पीले सरसूं का यूज होता है अब आप सोचेंगे मा बगला मुखी कौन है ये सत्रूं को समाफ्ट करने वाली देवी है मा बगला मुखी और इनकी अराधना बिसेश तोर पर सत्रूं से परिशानी होने पर की जाती है अगर नियमीत रूप से उनकी आप अराधना करते हैं मा बगला मुखी का नाम भी लेक सरसों लेकर बांध लें, लाल धागे मौली धागा, के सहरे. अब मा बगला मुखी को अर्पित कर दे… आप के समस्त इक्छाएं हाथो हाथ पुरी हो जाएगी. ये पीला सरसों बहुत चमतकारी है. तो मा बगला मुखी को आप पीली सर्सों जरूर अर्पित करें ताकि जीवन में कोई परिसानी ना रहे और समस्त आपकी इच्छाएं पूरी हो जाए अब हम एक छोटा सा प्रियोग बताएंगे कई बार क्या होता है ना जीवन में परिसानी बहुत बढ़ जाती है तब एक नियम बना ले जब साम में आप दिया बाती करते हैं चाहे आप कपूर जलाते हैं या सर्सों के तेल का दिया जलाते हैं आप लॉंग मट डाल ये कुछ दिन लॉंग की जगा एक चुटकी पीली सर्सों डाल दीजिए कपूर के साहरे या आप दिया जो जलाएंगे सर्सों के तेल का उसमे अब इसी से पूरे घर में दीपक दिखाईए यकीन मानिए निगेटिव उर्जा सांथ हो जाएगी क्योंकि जब सरसो जलता है तब आत्रिप्त आत्माएं सांथ हो जाती है अब माल लेते हैं आपके घर में छोटे छोटे बच्चे हैं उनको बहुत नजर दोस लगती है बहुत परिशानियां आती हैं क्या करेंगे जब आपको लगे कि ऐसा कुछ हो रहा है जब आपको लगे कि आप बहुत परिशान है तब एक सिंपल सा प्रियुक करें एक बरतल ले ले इसको अपने घर में चूले पर चढ़ा दें अब इस बरतन को गर्म होने दे इसमें एक टुकरा फिट करी और थोड़ा सा पीली सरसों डाल दे जब सरसों चटकने लगे तब इसका धुआ को घर में फैलने दे इसके बाद जब वो देखी हलका सा हो गया है फिर इसको आप निकालने ठंडा होने दे एक कागज पे रखें तीन बार या साथ बार उल्टा वार ले घर से बाहर फेक दे जो भी वेक्ति पीडित है वो उसकी पीडाओं में जल्दी ही वो सांथ हो जाएंगे यानि उनकी पीडाएं समाप्त हो जाएंगी नजर दोस्त तांत्री क्रियाओं से मुक्ति मिल जाएगी तो ये प्रियोग बहुत सिम्पल है पीली सरसों का प्रियोग बहुत तरीके से किये जाते है कई बार क्या होता है राहू जीवन में बहुत परिसान करता है और जब राहू परिसान करेगा न तो जीवन में आकस्मिक समस्याएं आती हैं आकस्मिक बाधाएं आती हैं और जीवन में जैसे लग कौन सा है पूर्वा भाद्रप्रद स्वाती और अद्रा ये तीन नच्छत्र राहु के हैं जब ये नच्छत्र आएं चाहे वो किसी भी दिन आए उस दिन ये प्रयोग करना है थोड़ा सा पीला सरसो अपने हाथ में लेकर अपने उपर से साथ वार ले अब वार कर इसको कही पानी भी बहतेवे नदी में प्रवाहित कर दें जो पानी बह रहा है अमाल लेते हैं आपके आसपास बहतावा नदी नहीं है तब तब ऐसे में किसी पीपल के नीचे रख दें ऐसा करने किसमें कोई रोके नहीं देखे नहीं टोके नहीं इस बात का ध्यान रखिएगा यह भी होता है कभी कभी क्या होता है आप कभी कभी घर में कोई सुमंगल कारे करते हैं अचानक से बाधाएं आ जाती है या लंबे समय से आपके घर में कोई सुमंगल कारे हो ही नहीं रहे लंबे समय से आपके घर में संतान की प्राप्ती नहीं हुई है किसी का साधी ब्या अब इसमें थोड़ी सी पीली सरसो रखें अब हनुमान जी के पैर का सिंदूर याद रखिए हनुमान जी के पैर का सिंदूर इसमें हलका सा लगा लें जो आपने पीला सरसो रखा है उसी में अब इस लाल कपड़े का आप मली धागा के सहारे पोटली बना ले और लाकर अप सब्सक्राइब दोस्त बाधाएं पिलाएं दूर होंगी गर में सुमंगल कारे होने लगेंगे साधी पीबापी होगा संतान प्रापती होगी करमें पूजा पाठ भी होगा आप लोग तिर्थय आत्रा भी करेंगे ये जो परियोग है ये आपके घर में आने वाली जो खुसिया है उसको रोकने में किसी को सहाइदा नहीं करेगी बलकि उसको दूर भगाएगी कि आपके घर में जो खुसिया आनी है उसको आने दीजिए तो आज हम आपके साथ बहुत सिंपल सिंपल परियोग कर रहे हैं ये चीजे आपके जीवन में बहुत माइने रखेगी अगर आप ये छोटा छोटा परियोग कर लेते हैं तो अगर जीवन में ज़्यादा परिसानी हो तब किसी भी सनिवार के दिन अगर चोटे बच्चे को नजर लग गई हो तो अपने हाथ में थोड़ा सा पीला सरसो लेकर उसके सर से वार कर आग में जला दे नजर उतर जाएगी हो तब एक छोटा सा काम करें नियमीत रूप से जब आप दिया बाती करते हैं साम किसमें अपने घर में दूब दीब दिखाते हैं उस समय आप दीपक में एक चुटकी या फिर दो चार दाने के पीली सरसों के डाल कर और फूर फिर आप पूरे घर में दिखाए इससे क्या होगा जो भी ओत्रिपतात्माय है जो भी आपके घर में वास्तू दोस है जो परेशानी है तंद्र क्रिया है वो नस्ट हो जाएगी करके देखें आप चाहें तो सरसों के साथ थोड़ा सा नमक जड़ा सा एक चुटकी और इसके साथ ही तीन साबूत सुखी वी लाल मिर्च भी ले सकते हैं और इसको आप कहीं भी बालकनी में छट पे कहीं भी आउट मतलब घर से बहार निकल गए या अपनी कीचन में करेंगे तो आप व ला लेना है आप देखिएगा बच्ची को दुबारा नेजर नहीं लगेगी या आप चाहें तो वार कर आप कहीं फेक भी सकते हैं पर पीछे मुड़कर मतलब साथ ही अगर आपके घर के आसपास माकाली का मंदिर है तो वहां से थोड़ा सा सरसों लेकर जाएए और वहां जो पुजारी होते हैं उनसे कहिएगा सरसों पढ़के दे देंगे और फिर इस सरसों को आपके घर में छोटे बच्चे हैं बड़े बैकती हैं आपको लगता है बार बार किसी का टोक लग जाता है नजर बद्वा लग जाती हाई लग जाता है तो ऐसे में थोरा सा इसको आ जादा परिसान करें आपको लग रहा है कि तमाम गरह आपके विप्री धारा में चल रहे हैं तब एक छोटा सा प्रियोग कीजिएगा वैसे यह प्रियोग किसी भी सनीबार या मंगलवार के दिन करें एक लाल रंका रूमाल के इतना बड़ा कपड़ा ले ले नया कपड़ा ह पर लगा लें अब इसका पोटली बनाकर अपने घर के पुझा स्थान पर रख दें हर तरह के दोसों से संकटों से आपकी मुक्ति मिलेगी आपको और रोज साम के समय जवाब दिया बाती करते हैं तो दीपक में एक चुटकी पीली सरसों डाल दीजिएगा तमाम तरह के त जार और पीली सरसों भी खेर दें तो कोई निगेटिव एनर्जी रुकावट नहीं डालेगी धन्यवाद वीडियो पसंद आए तब प्लीज लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपनों से सेर कीजिए और कमेंट में हर हर महादेब जरू लिखे धन्यवाद